नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं बिल्कुल मस्त और ज़बरदस्त होंगे। आज की इस क्लास में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस लेकर आए हैं आपके रेलवे एग्जाम्स के लिए। तो आज का ये क्लास आपके railway LP, technician, NTPC, group D और रेलवे के सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो आज का ये क्लास आपको अंतिम तक देखना है क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण है। जनरल साइंस के बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स के लेकर आए हैं जो कि इस बार आपसे पूछे जाएंगे। चलिए तो बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। आप सभी साथियों का स्वागत है Xmart Study यूट्यूब चैनल में। अगर क्लास पसंद आए तो एक लाइक आप जरूर कर देना। देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विषाणु रोग के अंतर्गत नहीं आता है, यानी इनमें से कौन सा एक रोग है जो कि भाई वायरस के कारण नहीं होता है। तो देखिए यहां पर आपका करेक्ट आंसर होगा टिनियासिस, ठीक है। बाकी देखिए हेपेटाइटिस भी वायरस के कारण होता है, गलसुआ भी वायरस के कारण होता है और इन्फ्लुएंजा ये भी वायरस के कारण ही होता है, लेकिन टिनियासिस ये कवक के द्वारा होने वाला रोग है। तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, ये पूछा जा रहा है। तो विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या हुआ, विटामिन बी सिक्स का, ठीक है, विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या होता है ये पूछा जा रहा है। तो याद रखना पायरिडॉक्सिन होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा, pyridoxine. Niacin vitamin B three का रासायनिक नाम है, साइनोकोबालामिन विटामिन बी बारह का, और विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम होता है साथियों पायरिडॉक्सिन। निम्नलिखित में से विटामिन बी के भाग का रासायनिक नाम नहीं है, यानी इनमें से कौन सा एक विटामिन है जो कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के समूह के अंतर्गत नहीं आता है। तो राइबोफ्लोविन, देखिए राइबोफ्लोविन जो है ये विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है, बायोटिन विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम है। इसके अलावा देखिए टेकोफेरल यहाँ पर आपको दिख रहा है, टेकोफेरल की बात करें तो ये साथियों किसका रासायनिक नाम है, तो विटामिन ई का रासायनिक नाम है। तो विटामिन ई तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के अंतर्गत नहीं आता है, तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों देखिएगा, निम्न में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील नहीं होता है। अब देखिए विटामिनों को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, एक होता है जल में घुलने वाला विटामिन जो कि होता है विटामिन बी और विटामिन सी, एक होता है वसा में घुलने वाला विटामिन जो कि होता है vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ठीक है। तो यहाँ पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा विटामिन है जो वसा में घुलनशील नहीं होता है। तो भाई ए, डी, ई और के तो होता है, बी और सी नहीं होता है। तो यहाँ ऑप्शन में विटामिन सी दिख रहा है, ये तो जल में घुलने वाला विटामिन है, वसा में नहीं घुलेगा, तो इसका आंसर होगा option number C, vitamin C. आगे देखिए सर्वाधिक परमाणु हथियार इनमें से किस देश के पास है। तो सर सर्वाधिक परमाणु हथियार की बात करें तो ये किस देश के पास है, देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा रूस के पास, option number B correct answer है रूस। अगला है इलेक्ट्रोमैकेनिकल पेंच कार्ड टेबलेटर की खोज किसने की थी। तो इलेक्ट्रोमैकेनिकल पेंच कार्ड टेबलेटर की खोज ये किसने की थी, तो हरमन होलेरिथ ने। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो देखिए बॉल पेन की बात करें ना तो ये पृष्ठीय तनाव के सिद्धांत पर कार्य करती है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा। अंडे में कौन सा विटामिन बिल्कुल नहीं पाया जाता है? तो देखिए अंडे में vitamin A, B complex, D तो पाया जाता ही है, लेकिन विटामिन सी की बात करें ये बिल्कुल भी नहीं पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, विटामिन सी। अगला क्वेश्चन है, एक लड़का अपने पिता से कितने क्रोमोसोम विरासत के रूप में पाता है? तो एक लड़का की बात की जाए तो वह कितने क्रोमोसोम अपने पिता से पाता है? तो याद रखिएगा 22 प्लस वाई, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पर अगर आपसे लड़की पूछता ना तो, तो फिर आपका आंसर होता 22 प्लस एक्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, शारीरिक कार्यों को करने के लिए किस प्रकार की ऊर्जा का उपयोग किया जाता है? तो भाई शारीरिक कार्यों को करने के लिए किस प्रकार की ऊर्जा का उपयोग होता है? याद रखिए पेशीय ऊर्जा का। सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी पेशीय ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, स्टेनलेस स्टील बनाने में लोहे के साथ कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो देखिए स्टेनलेस स्टील बनाने में लोहे के साथ कौन सी धातु मिलाई जाती है? याद रखिएगा जस्ता धातु मिलाई जाती है। Option number A correct answer होगा यहाँ आपका, जस्ता, याद रखना। निम्नलिखित में से उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक कौन है? तो देखिए उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक होता है समुद्र का पानी। Option number B correct answer हो जाएगा, ठीक है। समुद्र का जो पानी होता है वो क्षारीय प्रकृति का होता है, जिसका पीएच मान 8.4 होता है, याद रखना। आगे देखिए एलपीजी में कौन सा गंधीय पदार्थ उपयोग होता है? यानी एलपीजी जब कभी भी गैस लीक होता है तो जिस जो जो गंध हमारे नाक तक पहुंचता है वो किसके कारण होता है, किसकी उपस्थिति के कारण, कौन सा गंध हमारे नाक में पहुंचता है? तो याद रखिए एथिल मरकेप्टन, ठीक है, एथिल मरकेप्टन का वो गंध होता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिए सौर सेल बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो भाई सौर सेल बनाने के लिए साथियों सिलिकॉन का उपयोग किया जाता है, याद रखिए सिलिकॉन का। अगला है, किसी चुंबक को गर्म करने से उसके चुंबक पर क्या असर पड़ता है? तो जब किसी चुंबक को हम गर्म करते हैं तो उसके चुंबकत्व पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो भाई नष्ट हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी नष्ट हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा बायोगैस में उपस्थित नहीं है? तो इनमें से कौन बायोगैस में उपस्थित नहीं होता है? तो देखिए बायोगैस की बात करें तो उसमें मीथेन होता है, हाइड्रोजन सल्फाइड होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है। क्लोरीन तो वायुमंडल में नहीं पाया जाता है या बायो, बायोगैस में ये नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा साथियों, क्लोरीन याद रखना है। बल का ऐसा मात्रक क्या होता है? तो देखिए बल का ऐसा मात्रक होता है newton. Option number B correct हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा रॉकेट प्रोपेलेंट की तरह उपयोग में नहीं आता है या नहीं होता है? तो रॉकेट प्रोपेलेंट की तरह देखिए हाइड्रोजन, मेथिल हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, इन सभी का प्रयोग होता है। हाइड्रोजन, मेथिल हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, इन सभी का प्रयोग होता है रॉकेट प्रोपेलेंट की तरह, लेकिन आयोडीन का प्रयोग नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। कास्टिक सोडे का रासायनिक नाम क्या होता है? तो भाई कास्टिक सोडे का रासायनिक नाम होता है साथियों sodium hydroxide. Option number C correct answer है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी ऊष्माधारिता अधिक है? तो देखिए इनमें से किसकी ऊष्माधारिता सबसे अधिक है? तो करेक्ट आएगा जल की, ऑप्शन नंबर बी जल। देखिए मुख्य विधि जिसके द्वारा वातावरण में गैस कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है, यानी किस विधि के कारण जो है वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की कमी होती है, तो याद रखिए करेक्ट आएगा प्रकाश संश्लेषण के कारण। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक वर्णवाद से संबंधित था, यानी किसने प्राकृतिक वर्णवाद का नियम दिया था? तो करेक्ट आएगा चार्ल्स डार्विन ने, ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन सा जैव निम्नकरणीय प्रदूषक है? तो इनमें से कौन सा एक जैव निम्नकरणीय प्रदूषक है? तो देखिएगा यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा बहितमल। बहितमल जो है ये जैव निम्नकरणीय प्रदूषक का उदाहरण है। ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो देखिए ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग जो है साथियों प्रकाश रासायनिक धुआं के लिए किया जाता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी गैस वैश्विक उष्णता के लिए उत्तरदायी है? तो देखिए इनमें से कौन सी गैस है जो कि वैश्विक उष्णता के लिए उत्तरदायी होता है? याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। वैश्विक उष्णता यानी ग्लोबल वार्मिंग में तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन करेक्ट होगा। कहा जाता है कि ताजमहल मार्बल केसर से ग्रस्त है, तो यह मार्बल केसर क्या है? तो देखिए करेक्ट आंसर आएगा वह अम्लीय वर्षा जो मार्बल क्षरण का मार्बल का क्षरण करती है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो देखिए राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान जो है ये लखनऊ में स्थित है, करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए एक कोशिका आयतन में बढ़ती है जब वह रखी जाती है किसमें? तो भाई एक कोशिका आयतन में बढ़ती है जब वह रखी जाती है किसमें? तो याद रखिए करेक्ट आंसर आएगा एक अल्प प्रसारी विलयन में। ठीक है, तो option number B correct answer हो जाएगा एक अल्प प्रसारी विलयन में। ठीक है, देखिए याद रखना ये क्वेश्चन काफी अच्छा क्वेश्चन है। कोशिका आयतन में बढ़ती है जब वह रखी जाती है एक अल्प प्रसारी विलयन में, ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए कपास के रेशे जो होते हैं वे क्या होते हैं? तो भाई देखिए कपास के रेशे क्या होते हैं, तो याद रखना बीजों के अधिचर्मी रोम। ठीक है, option number B correct answer हो जाएगा। आम का वानस्पतिक नाम क्या होता है? तो देखिए आम का वानस्पतिक नाम तो होता है Mangifera indica, option number C. Next है, भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का कौन सा एक प्रमुख कारण है? तो भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का एक प्रमुख कारण है वनोन्मूलन, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है? तो साथियों देखिए कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है झील तो प्राकृतिक है, घास का मैदान भी प्राकृतिक है, वन भी प्राकृतिक है, लेकिन धान का खेत ये तो मानव के द्वारा निर्मित होता है ना, तो कृत्रिम होगा, ऑप्शन नंबर ए। लाइसोसोम में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिनमें जीव द्रव्य को घुला देने या मिटा देने की क्षमता होती है क्या कहलाती है? तो भाई लाइसोसोम में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिनमें जीव द्रव्य को घुला देने या मिटा देने की क्षमता होती है उसको हाइड्रोलाइटिक एंजाइम कहते हैं। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे देखिए एड्स जिस वायरस के कारण होता है उसका आनुवांशिक पदार्थ क्या होता है? तो भाई करेक्ट आएगा एक स्टैंडर्ड RNA, option number A. आगे देखिए, तपेदिक उत्पन्न करने वाला जीवाणु कौन सा है? तो देखिए तपेदिक उत्पन्न करने वाला जो जीवाणु है वह है mycobacterium, option number B right होगा। बैक्टीरिया में पाया जाने वाला प्रकाश संश्लेषी आशय क्या कहलाता है? तो बैक्टीरिया में पाया जाने वाला जो प्रकाश संश्लेषी आशय है वह वर्णकी लवक के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणुओं को पौधे माना गया है क्यों? तो भाई जीवाणुओं को पौधा माना गया है क्यों? तो याद रखिएगा इनमें कठोर कोशिका भित्ति होती है, इस कारण। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। वृक्ष संवर्धन किसका अध्ययन है? तो वृक्ष संवर्धन के अंतर्गत वृक्षों और वनस्पति की खेती का अध्ययन किया जाता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एग्रोफॉरेस्ट्री क्या होता है? तो साथियों एग्रोफॉरेस्ट्री किसे कहते हैं? याद रखना कृषि के साथ साथ उसी भूमि पर बारहमासी वृक्ष लगाना। Option number C correct answer हो जाएगा यहाँ आपका आंसर। आगे देखिए नेक्स्ट है, पादप विज्ञान की शाखा कवक शास्त्र में किसका अध्ययन किया जाता है? तो देखिए पादप विज्ञान की शाखा कवक शास्त्र में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फफूंद का। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए फफूंद, याद रखना। वार्षिक वलयों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखिए वार्षिक वलयों का अध्ययन जो है वो इंडोक्रोनोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए इंडोक्रोनोलॉजी याद रखना। निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं है? तो भाई इनमें से किसमें कार्बन नहीं पाया जाता है? तो देखिए हीरा में भी कार्बन है, ग्रेफाइट में भी कार्बन है, कोयला में भी कार्बन है। करेक्ट आएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इन सभी में कार्बन पाया जाता है। आगे देखिए हाइड्रोजन को वायु में जलाने पर क्या प्राप्त होता है? तो जब हाइड्रोजन को हम वायु में जलाते हैं ना साथियों, वायु में जलाते हैं तो भाई जल की प्राप्ति होती है, ऑप्शन नंबर ए जल। आगे देखिए ट्राइटियम किसका समस्थानिक है? तो ट्राइटियम की बात करें तो यह हाइड्रोजन का ही समस्थानिक होता है। हाइड्रोजन के कुल तीन समस्थानिक होते हैं, एक ट्राइटियम, एक होता है आपका ड्यूटेरियम और एक होता है प्रोटियम, याद रखना। आगे देखिए पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु के संपर्क में आने से रंगीन हो जाता है? तो पीतल किसकी मौजूदगी के कारण वायु के संपर्क में जब आता है तो वह रंगीन हो जाता है, याद रखिए हाइड्रोजन सल्फाइड की मौजूदगी में। करेक्ट आएगा option number B hydrogen sulphide, आपको यहाँ याद रखना है। देखिए आगे देखिए नेक्स्ट है, पोटासियम की खोज किसने की थी? तो साथियों पोटासियम की खोज की बात करें तो यह हम्फ्री डेवी ने की थी, option number A Humphry Davy. अंतिम क्वेश्चन है कि एक टूटी हुई अस्थि को सही स्थान पर जमा कर रखने के लिए एक सफ़ेद पदार्थ का पानी में मिलाकर बनाया गया पेस्ट प्रयुक्त किया जाता है, इस सफ़ेद पदार्थ को क्या कहते हैं? सिंपल क्वेश्चन है, plaster of Paris, option number A. तो साथियों काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे ये आपके सभी प्रकार के रेलवे एग्जाम्स के लिए, चाहे वो railway RPF, railway ALP technician, NTPC group D, कोई भी एग्जाम हो, सभी में ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही महत्व, महत्वपूर्ण होंगे। तो क्वेश्चंस कैसे थे, क्लास कैसा था, कमेंट बॉक्स में बताना। एक लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना क्लास को। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बिल्कुल स्वस्थ रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।